लिए आप दोनों की आज की एनरजी लेकर देखते हैं क्लेक्टिव लविल पर आप दोनों की आज की एनरजी ग्या निकल कर आती हैं तो इस deck को मैं करूँगी randomly two parts में divide और हम देखेंगे आपकी energy और आपके person की energy यह आपके person की energy है guys और यह आपकी energy है देखते हैं one by one क्या energies रहेंगे आज के दिन में first card है ace of wands तो बहुत सारे लोगों के साथ यह हो सकता है कि आज के दिन में आप बहुत ज़्यादा कह सकते हैं कि कुछ creative करें कुछ लोग आज के दिन बच्चों के crayon उठा कर painting कर सकते हैं खुद की life में कुछ creative कर सकते हैं कुछ अच्छा सोच सकते हैं प्लिस हाँ जरूर अपने person के बारे में बहुत positive सोचेंगे आप moon की energy है कुछ लोगों के life में आज के दिन बहुत emotional हो सकता है थोड़ा सा disturbing हो सकता है emotional disturbances आपको feel हो सकते हैं साथी साथ mother mother से related कोई खबर है तो या तो mother आप से किसी बारे में कुछ discussions कर सकती है आपके future को लेकर या आपके person की mother बहुत जादा controlling हो सकती है mother या mother-in-law कुछ इस तरह की situations भी हो सकती है ये जगड़े की energy है conflict तो हो सकता है कि कि किसी female energy से conflict हो किसी mother figure से दादी हो गए बुआ हो गई, mother हो गई, sister हो गई यहाँ पर किसी तरह का conflict किसी female से conflict की energy है साथी साथ आज के दिन आपको गुसा बहुत जल्दी आएगा क्योंकि आप already emotionally थोड़े disturbed हो तो जब इनसान जो कहते है न घायर, शेर और खतरनाक होता है तो ये जो energy है ये ऐसा है जैसा कि आपके उपर already बहुत irritation है, frustrating energy है और इस समय अगर किसी ने आपको छेड़ दिया तो आप उसको छोड़ेंगे नहीं ये वाली चीज़े है night of coins, बहुत time से आप बरदाश कर रहे हैं कुछ चीज़ों को, बहुत समय से हो सकता है कि वो अबरदाश की जो सीमा है वो पार हो सकती है तो यहाँ पर कुछ लोगों के लिए आज का दिन थोड़ा सा throat chakra यहाँ पर बहुत high हो सकता है swords की energy है, communication पर ध्यान दें अठोर वानी हो सकती है four of cups, कुछ लोगों को ऐसा लग सकता है कि इनके life में कुछ भी सही नहीं हो रहा है सबकी life में ठीक हो जा रही है चीज़ें खराब हो रही है, फिर ठीक हो जा रही है पर इनकी life में पदा नहीं है ऐसी कौन से कर्म है कि कुछ चीज़ें ठीक ही नहीं हो रही चीज़ें पुस्पोन होती जा रही है न करियर अच्छा चल रहा, न love life अच्छी चल रही, न married life अच्छी चल रही कुछ न कुछ ऐसे situations है, तो emotionally थोड़ा सा आज का दिन heavy नजर आ रहा है, overall energy is seven of sorts, again we have got source energy तो overall energy is disturbing, आपकी energy आज बहुत अच्छी नहीं है कुछ लोगों के life में आज का दिन ठीक जाएगा, बट जादतर लोगों की energy आज के दिन drain होते नजर आ रही है, cheated feel कर सकते हैं, कुछ लोगों के साथ आज चोरी की घटना भी हो सकती है तो हो सकता है कि कुछ चीज़ें आप कहीं रखके भूल जाएं, मिले ही न, तो थोड़ा सा आपको सतर करें न, अपने conscious level में रहें ये नहीं कि आप किसी के प्यार में बिल्कुल ही disturbed हो गए, ऐसा ना करें बिल्कुल, अपना ध्यान रखें, self love is very important आप fit रहेंगे, आप अपने आप से प्यार करेंगे, तो ही आपके अंदर प्यार की भावना जागरेत होगी दूसरों के लिए, और दूसरों से भी आपको मिलेगा आपके अंदर भरा होना चाहिए love, तो अपने अंदर कमी मत होने दीजे, अपने अंदर fulfilled रहें आपके person के हाल चाल भी आज कुछ ठीक नजर नहीं आ रहें, 10 of swords से reading शुरू है, मतलब हो सकता है, आप इनकी energy पिक करें यहाँ पर इनके भी हाल चाल आज ठीक नहीं है, king of wands, आपकी तरफ ace of wands था, इनकी तरफ king of wands है तो जो लोग contact में हैं, जो लोग बाचीत कर रहे हैं, उनकी energy काफी balanced है, सुकून में है judgment, आपके person भी कोई decision लेना चाहा रहे हैं, आज के दिन में हो सकता है, कोई बड़ा decision ले कुछ चीज़ों को end करने का decision ले सकते हैं, love life से related भी कोई बड़ा decision हो सकता अच्छा देखी, lovers में एक energy मुझे पता ने, मुझे feel हुई, आप लोग को हुई की नहीं, पता ने love life से related कोई बड़ा decision है, balance की energy है, मतलब एक तरह से आप समझ लीजे, राधे कृष्ण का जो major अरकाना से card आता, उसके साथ shift शक्ती, यहाँ पर lovers with temperance आया है चीजें balance होते नजर आ रहे हैं, third party से related भी कुछ conflict आज के दिन में नजर आ रहे हैं, union में कुछ problems हो रही है union की जो problems है, उनको दूर करना है, ऐसी vibration है यहाँ पर सो देखते हैं इसके बाद जो body reading आएगी, उसमें क्या कुछ निकल कर आता है, किस type की energy होगी, थोड़ा interesting नजर आ रहा है और मुझे यह चेक करना है कि कैसा decision है, क्या love life में कुछ खतम करना चाह रहे हैं, यह third party से related ending होगी सो मिलते हैं, till then take care guys, bye bye